हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जॉब तक पर। दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है कि आप इस चैनल को अपना प्यार दे रहे हैं, इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कर रहे हैं। आई होप कि आपको ये सब वीडियो भी पसंद आ रहा है और आप उन बच्चों तक पहुंचाने में हमारी मदद कर रहे हैं जिनको इसकी आवश्यकता है। तो दोस्तों, बहुत अच्छा लगा आपका लाइक, शेयर, सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत मोटिवेशन दे रहा है। तो दोस्तों, समय को ख़राब ना करते हुए हम लोग सीधे आगे चलते हैं और जहाँ तक पढ़े थे उसके आगे हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। तो दोस्तों, हम लोग रक्त समूह को पढ़ लिया था, यानी ब्लड ग्रुप को हम लोग पढ़ लिया था। और ब्लड ग्रुप में आपको ब्लड ग्रुप में आपने ये पढ़ा था कि जो ब्लड ग्रुप है ये कितने भागों में डिवाइड किया गया है और इसको जो है कौन डिवाइड किया है। तो आपको पता है कि रक्त समूह की खोज लैंड स्टीनर के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? आपने पिछले वीडियो में भी पढ़ा है कि लैंड स्टीनर कौन किया है, लैंड स्टीनर ने, स्टीनर, लैंड स्टीनर के द्वारा ब्लड ग्रुप की खोज की गई। और इन्हीं लैंड स्टीनर को इस खोज के लिए 1930, 1930 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लेकिन दोस्तों, लैंड स्टीनर को जो ब्लड ग्रुप का खोज किया वो कौन सा ब्लड ग्रुप था? तो लैंड स्टीनो के द्वारा, लैंड स्टीनर के द्वारा ए, बी और ओ ब्लड ग्रुप की खोज की गई थी, जबकि ए बी ब्लड ग्रुप की खोज लैंड स्टीनर के द्वारा नहीं की गई थी। और तो आपके मन में आएगा कि ए बी की खोज किसने किया? तो दोस्तों, लैंड स्टीनर के साथ ही काम करने वाले दो और वैज्ञानिक, एक का नाम था डी कोस्टेलो, डी कोस्टेलो, और एक वैज्ञानिक थे एस्टरली एवं एस्टरली, एस्टरली। ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने रक्त समूह ए बी की खोज की थी। लेकिन दोस्तों, 1930 में लैंड स्टीनर को, लैंड स्टीनर, लैंड स्टीनर को 1930 में क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार मिला। क्या मिला? नोबेल अवार्ड से इनको क्या किया गया? सम्मानित किया गया।
तो दोस्तों, अब आपको कल एंटीजन, एंटीबॉडी और रक्त समूह के बारे में बताया गया था, तो क्या आप तैयार हैं कुछ क्वेश्चंस का जवाब देने के लिए? तो आइए देखते हैं कि आप क्या क्वेश्चंस कर पाते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले आपसे पूछ लेते हैं कि अगर एंटीजन, एक तरफ कॉलम ले लेते हैं, एंटीजन कल का आपने पढ़ रखा है, तो आज इसको जो है थोड़ी सी रिवाइज कर लेते हैं। यहाँ लिख लेते हैं एंटीजन और यहाँ लिख लेते हैं रक्त समूह, रक्त समूह, और यहाँ लिख लेते हैं एंटीबॉडी, एंटीबॉडी। अब आप बताइए दोस्तों कि क्या, कि क्या अगर किसी व्यक्ति का एंटीजन ए है तो उस व्यक्ति का रक्त समूह क्या होगा? चलिए फटाफट बताइए। तो अगर किसी व्यक्ति का रक्त समूह ए है तो उसमें एंटीजन क्या होगा? I hope दोस्तों आप आंसर दे चुके होंगे कि रक्त समूह जो है वो एंटीजन के आधार पर ही निर्धारित होते हैं। तो यदि किसी व्यक्ति में एंटीजन ए है तो उसका रक्त समूह भी क्या होगा? ए होगा। लेकिन दोस्तों उसमें एंटीबॉडी कौन सी होगी? एंटीबॉडी बी होगी। स्मॉल बी से डिनोट करते हैं एंटीबॉडी को। अगर किसी व्यक्ति का रक्त समूह अगर सपोज कीजिए कि बी है तो उसका, उसमें एंटीजन कौन सा होगा? बताइए बताइए बताइए, उसमें एंटीजन कौन सा होगा? तो I hope कि आप जो है आंसर दे चुके होंगे। उसमें एंटीजन कौन सा होगा? अगर रक्त समूह बी है तो उसमें एंटीजन भी बी होगा, क्योंकि एंटीजन ही रक्त समूह का निर्धारण करती है। अगर एंटीजन ए तो रक्त समूह ए, एंटीजन बी तो रक्त समूह बी। तो यहाँ पे एंटीबॉडी कौन सी होगी? एंटीबॉडी ए होगी। अगर दोस्तों आपसे पूछा जाए कि अगर एंटीजन ए बी है, क्या है? ए बी है। अगर एंटीजन ए बी है, अगर एंटीजन ए बी है तो रक्त समूह कौन सा होगा? तो रक्त समूह कौन सा होगा? I hope कि आप आंसर दे चुके होंगे। तो एंटीजन उसमें हो जाएगा ए बी। कौन सा रक्त समूह? ए बी होगा। और आपको पिछले वीडियो में बताया गया था कि रक्त समूह ए बी में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाती। अब दोस्तों जब अगर एंटीजन अनुपस्थित होए, यानी सॉरी एंटीजन रक्त समूह ओ है, तो उस कंडीशन में एंटीजन क्या होगा? ओ, यहाँ पे तो रक्त समूह यहाँ है। अगर रक्त समूह ओ है तो उस कंडीशन में एंटीजन क्या होगा? एंटीजन जो है वो अनुपस्थित होता है। और एंटीजन अनुपस्थित होने के कारण, एंटीजन अनुपस्थित होने के कारण यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि रक्त समूह जीरो मानने के बजाय मतलब ओ मान लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका एंटीबॉडी इसमें कौन सी होगी, तो ए बी एंटीबॉडी होगा। आई होप कि आप ये समझ चुके थे पिछले वीडियो में। आइए दोस्तों आगे चलते हैं। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं रक्त का आदान प्रदान। दोस्तों रक्त का आदान प्रदान आप इस तरीके से आज पढ़ेंगे, इस तरीके से आज पढ़ेंगे कि आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूल पाएंगे कि हाँ कौन किसको रक्त प्रदान कर सकता है, कौन किसको रक्त प्रदान नहीं कर सकता है। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं, लेकिन वो स्टार्ट करने से पहले हम ये बात समझ लें कि रक्त का आदान प्रदान सबसे पहले कौन किया था। जानने की सबकी इच्छा होती है कि सबसे पहले रक्त आदान प्रदान कौन किया होगा, कौन ऐसा डॉक्टर रहा होगा, ये कब किया गया। तो दोस्तों इन बातों को आज हम आपका ध्यान रखते हुए इन बातों को बताएंगे कि सबसे पहले विश्व में रक्तदान कहाँ किया गया। तो दोस्तों सबसे पहले रक्तदान जो है फ्रांस में किया गया था, वो भी डॉक्टर जीन डेविस के द्वारा 15 जून यानी 15 जून 1667 यानी 15 जून सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में जॉन डेविस के द्वारा किया गया था। लेकिन दोस्तों सबसे इंटरेस्टिंग बात जो यहाँ पे ये है कि जो रक्तदान किया गया वो रक्त जो है भेड़ से निकाला गया था और ये भेड़ का खून जो है 15 वर्ष के बच्चों में सफलतापूर्वक चढ़ा दिया गया था। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं रक्त का आदान प्रदान। रक्त, एक मिनट दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं। रक्त का आदान प्रदान, रक्त का आदान प्रदान। तो दोस्तों सर्वप्रथम यानी विश्व में सर्वप्रथम रक्त का आदान प्रदान कब हुआ था? तो रक्त का आदान प्रदान 15 जून, 15 जून और 15 जून 1667 में किया गया। किसके द्वारा किया गया? तो डॉक्टर, डॉक्टर जीन डेविस। कौन? डॉक्टर जीन डेविस के द्वारा किया गया था। डेविस, जीन डेविस के द्वारा किया गया था 15 जून को। दोस्तों इसीलिए 14 जून को हम लोग क्या विश्व रक्तदान दिवस मनाते हैं, क्योंकि 15 जून में, 15 जून को जो है डॉक्टर जॉन, अ, जीन डेविस के द्वारा बच्चे में ये खून चढ़ा दिया गया था। लेकिन जो भेड़ से निकाला गया था, जब भेड़ खून दिया मतलब भेड़ से निकाला गया तो वो दिन 14 जून था और 14 जून को निकाला गया, 15 जून को चढ़ाया गया। तो 14 जून को जब भेड़ से निकाला गया यानी भेड़ ने दान किया, तो इसलिए 14 जून को ही भेड़, आ, रक्तदान दिवस मनाया जाता है।
तो दोस्तों <clears throat> इसमें 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस मनाया जाता है और ये जो है खून यानी ब्लड जो है किससे निकाला गया था? तो भेड़ से निकाला गया था। भेड़ से निकाल करके 15 वर्षीय बालक में सफलतापूर्वक चढ़ाया गया था। 15 वर्षीय बालक बालक में चढ़ाया गया था। दोस्तों आइए तो ये जो है रक्त आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि एक क्वेश्चन आपके लिए कि बताइए, अभी मैंने बताया कि विश्व विश्व रक्त दान दिवस कब मनाते हैं? कब मनाते हैं? एक मिनट दोस्तों, ये जो है विश्व रक्तदान दिवस कब मनाते हैं? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाते हैं? फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों कि विश्व रक्तदान दिवस कब मनाते हैं। आई होप कि आप आंसर दे चुके होंगे 14 जून। कब? 14 जून, क्योंकि 14 जून को ही भेड़ से जो है रक्त को निकाला गया था और 15 जून को 15 वर्षीय बच्चे में चढ़ाया गया था। लेकिन दोस्तों जानवरों से खून निकालना अभी जो है बैन लगा दिया गया है, नहीं तो उनका ज़्यादा हनन होता, शिकार होता। इस वजह से अब जानवरों का खून जो है बच्चों में नहीं चढ़ाया जाता या किसी भी इंसान में नहीं चढ़ाया जाता, नहीं तो इसका व्यापार शुरू हो जाता। दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम समझेंगे कि कौन किसको रक्त दान कर सकता है, कौन किसको रक्तदान नहीं कर सकता है। तो दोस्तों हम लोग एक डायग्राम समझेंगे और वो डायग्राम जो है आपको आ गया समझ तो वो डायग्राम आप कभी नहीं भूलेंगे, वरना रटते तो जाएं आप भूलते जाएंगे। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं रक्त समूह ए की। क्या? रक्त समूह ए की। अब ये रक्त समूह ए है तो हम इसको डिब्बा में पैक कर लेते हैं और हम ये देखते हैं कि रक्त समूह ए किससे ले सकता है, किससे दे सकता है। तो दोस्तों आपको पता है कि रक्त समूह ए है तो ये पक्का ए से तो ले ही लेगा, तो यहाँ ए की तरफ आते हुए दिखाएंगे ए से, ए से तो ये लेगा ही, कंफर्म है, तो ए से लेगा। दोस्तों आपको बताया गया कि ये जो है ओ में एंटीबॉडी ए भी पाई जाती है और जिसके कारण ये ओ जो है सबको ये खून देता है, यानी ओ से भी ए ले सकता है और ए से तो लेगा ही लेगा। दे किसको सकता है दोस्तों? तो दे सकता है पहली बात कि ए है तो इसमें ए है तो बी एंटीबॉडी पाई जाएंगी, तो ये ए बी को भी ब्लड देगा क्योंकि इसमें ए और बी दोनों ही हैं। अब यहाँ पे जो है आपका ए से लिया है तो ए को दे भी सकता है क्योंकि ए ए को दे सकता है तो ए ए को ही दे सकता है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आगे चलेंगे तो सॉरी दोस्तों, अब यहाँ आगे चलेंगे तो हम बात करते हैं रक्त समूह बी की, कि रक्त, रक्त समूह जो बी है वो किसको ब्लड दे सकता है। तो इसी प्रकार से ओ से ब्लड ले सकता है और बी से तो लेगा ही लेगा। देगा किसको? अभी आपने सुना कि ए बी को देगा, क्योंकि ए बी जो है सर्वग्राही होता है और बी से ये क्या करेगा, बी तो बी को देगा ही। तो इस प्रकार से अगर आप फिगर से याद करते हैं तो आपको ये बात याद रहेगी। दोस्तों बात कर लेते हैं ए बी की। अगर रक्त समूह ए बी है, रक्त समूह ए बी है तो ए बी किससे किससे लेगा? देखिए लेगा सबसे, देगा किसी को नहीं, मतलब सिर्फ ए बी को देगा। बहुत चालाक है। देखिए यहाँ पे ये ए से तो लेगा ही लेगा, अभी आपने देखा था पीछे, बी से तो लेगा ही लेगा, ये भी आपने देखा था, बी से तो लेगा ही लेगा, और ये ओ से तो लेगा ही क्योंकि ओ तो सर्वदाता है भाई, वो तो दानी है, और ये ए बी अपने कास्ट वाले से तो लेगा ही लेगा, तो ए बी से लेगा, लेकिन देगा किसको? अभी आपने पढ़ा ये ए बी से लेगा, यानी ए बी को क्या करेगा, देगा। ना तो ए को देगा, ना तो बी को देगा, ना तो ओ को देगा, देगा तो किसको देगा? सिर्फ और सिर्फ ए बी को, अपने प्रजाति को। दोस्तों बात कर लेते हैं ओ की। आप इस तरीके से फिगर से याद करेंगे आप कभी नहीं भूल पाएंगे, आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि कौन किसको देगा। भाई रक्त समूह ओ सर्वदाता है, ये किसी से ले नहीं सकता, सिर्फ किससे ले सकता है? ओ से। और दे किसको सकता है? आपने अभी देखा कि ए को भी दे सकता है। सर्वदाता का मतलब सर्वदाता होता है, जो सबको देता है, सब सबके लिए दानी होता है, और ए बी को देगा और ओ को देगा। तो I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करते जाएं। अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी डाल दें। अगर कोई आपका सजेशन है तो उसे भी कमेंट बॉक्स में डालें, ताकि उन सजेशन के आधार पे और भी इसमें इम्प्रूवमेंट किया जाए। और दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आपका कमेंट आता है कि सर हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत फ़ायदा हो रहा है सर, तो हमें ये मोटिवेट होता है कि हाँ नहीं मेरे भी वीडियो आप तक पहुंचने चाहिए और आपको इसकी खास आवश्यकता है। तो दोस्तों जो भी आ, दिक्कतें हैं आपको, आप उसमें कमेंट बॉक्स में हमको बताइए, और जो भी आ, आप इम्प्रूवमेंट चाहते हैं वो भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, हम आपका कमेंट जरूर पढ़ेंगे और हमें बहुत खुशी मिलेगी। ओके दोस्तों, thank you so much.